हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel forms for you में। आज का लेटेस्ट अपडेट है कुमाऊं यूनिवर्सिटी नैनीताल से जुड़ा हुआ। जी हाँ, उन सभी कैंडिडेट के लिए ये न्यूज़ है जो वेट कर रहे थे B.Ed Second Counselling का। तो फर्स्ट काउंसलिंग बीएड की कंप्लीट हो चुकी है, 2020-21 के लिए उसमें प्रवेश मिल चुके हैं और अब जो फर्स्ट काउंसलिंग के बाद सीटें रही हैं उसमें सेकेंड काउंसलिंग अब आपकी स्टार्ट हो चुकी है। कोविड नाइन्टीन के कारण क्या है, देखिए समय का अभाव होने के कारण प्रथम चरण की काउंसलिंग के उपरांत रिक्त सीटों के सापेक्ष किसी भी महाविद्यालय परिसर संस्थान द्वितीय चरण की काउंसलिंग का माध्यम प्रवेश पूर्णतः वरीयता यानी कि मेरिट के आधार पर ही इसमें भी सिलेक्शन आपका होगा। मेरिट के बेसिस पर ही आपको कॉलेज डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। तो देखिए, विश्वविद्यालय द्वारा गठित समिति के संतुति तथा माननीय कुलपति जी के अनुमोदन के उपरांत यह निर्णय लिया गया है कि परिसर महाविद्यालय संस्थान पर द्वितीय चरण की काउंसलिंग के माध्यम से ही प्रवेश वरीयता का क्रम रखा जाएगा। तो इसका संपूर्ण उत्तरदायित्व देखिए, अगर किसी तरीके की त्रुटि पाई जाती है तो वो परिसर महाविद्यालय संस्थान का होगा और परिसर महाविद्यालय संस्थान के स्तर पर गलत प्रवेश किए जाते हैं तो विश्वविद्यालय ऐसे कैंडिडेट्स का जो फॉर्म है प्रवेश जो है उसको निरस्त कर सकता है। और सेकंड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देखिए इसमें काउंसलिंग हेतु समस्त अर्ह अभ्यर्थियों को सूची ईमेल के माध्यम से आपको प्रेषित की जा रही है। ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से प्रथम चरण की जो काउंसलिंग है उसका जो आपने शुल्क जमा किया था, प्रथम चरण की जो काउंसलिंग थी और आपको कॉलेज नहीं मिल पाया है तो अब आपको फ़ी सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है। आपकी वही जो फ़ी है वो सेकंड काउंसलिंग के लिए भी होगी। परिसर महाविद्यालय संस्थान द्वारा द्वितीय चरण के प्रवेश हेतु महाविद्यालय संस्थान स्तर पर अभ्यर्थियों से आवेदन प्राप्त करने की प्रक्रिया संपादित करेंगे और उसके बाद मेरिट लिस्ट के आधार पर ही आपको सेकंड काउंसलिंग के आधार पर आपको कॉलेज डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। फ्रेंड्स, जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, देखिए इसके आज से जो है आपका परिसर महाविद्यालय संस्थान में 24 फरवरी से 27 फरवरी तक आप सेकंड काउंसलिंग कर सकते हैं अपनी। 27 फरवरी को 4 बजे तक आप अपनी काउंसलिंग कर सकते हैं। इसमें सेकंड काउंसलिंग की जो डेट दी हुई है वो 27 तक दी गई है। और आवेदन पत्रों के आधार पर वरीयता की जो सूची, यानी कि जब आप आवेदन कर लेंगे उसके बाद जो आपकी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी वो 1 मार्च 2021 को आपको मेरिट लिस्ट भी जारी कर दी जाएगी। और नेक्स्ट जो पॉइंट है, जिस भी परिसर महाविद्यालय संस्थान पर वरीयता के आधार पर आपका चयन होता है आपको वो कॉलेज डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाएंगे और आपको जो एडमिशन लेना है 2 मार्च से 4 मार्च तक वहाँ पर एडमिशन भी ले लेना है। तो आपको जो इम्पोर्टेंट डेट्स हैं मैंने वो आपके साथ शेयर कर दी हैं। 24 से 27 तक आप लोगों का जो है आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और सेकंड जो है देखिए, वरीयता की जो आपके जो मेरिट लिस्ट आएगी वो 1 मार्च को आ जाएगी और जो आपने एडमिशन लेने हैं कॉलेज में 2 से 4 मार्च के बीच में ले लेने हैं। नेक्स्ट जो मेन पॉइंट है, देखिए काउंसलिंग में प्रतिभाग किए जाने हेतु ऑनलाइन माध्यम से काउंसलिंग शुल्क जमा किया है तथा प्रथम चरण की जो काउंसलिंग है आपको कॉलेज नहीं मिल पाए हैं तो आपकी वही फीस जो है नेक्स्ट काउंसलिंग में शिफ्ट कर दी जाएगी। ठीक है, काउंसलिंग प्रक्रिया में प्रतिभाग करते समय परिसर महाविद्यालय वरीयता के आधार पर आपको एडमिशन दिया जाएगा। तो जिन कैंडिडेट्स का बीएड फर्स्ट काउंसलिंग में सिलेक्शन नहीं हुआ है वो 24 फरवरी से 27 फरवरी तक सेकंड काउंसलिंग कर सकते हैं और उसके बाद उनको कॉलेज जो डिस्ट्रीब्यूट होगा वो 2 से 4 तक अपना एडमिशन भी उसमें ले सकते हैं। तो ये था बीएड से जुड़ा हुआ लेटेस्ट अपडेट जो आज मैंने आपके साथ वीडियो के माध्यम से शेयर किया। इसी तरीके के लेटेस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को एंड शेयर करें अपने उन फ्रेंड्स के साथ भी जो B.Ed Second Counselling का इंतजार कर रहे हैं। मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।